इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। ranozex Tablet ER का इस्तेमाल एंजाइना, दिल से संबंधित सीने के दर्द को नियंत्रित करने में किया जाता है। यह एंजाइना के नए हमलों को रोकने में मदद करता है, लेकिन एक बार शुरू होने पर तीव्र हमले को नहीं रोकता है। यह दिल की कार्यक्षमता में सुधार करके सीने के दर्द से राहत दिलाता है। ranozex Tablet ER को डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक में रोजाना एक ही समय पर लिया जाना चाहिए। पेट की गड़बड़ी से बचने के लिए इसे भोजन के साथ लिया जाना चाहिए। आपका डॉक्टर निर्णय लेगा कि आपको यह दवा कितनी बार लेनी चाहिए। यह कितने अच्छे तरीके से काम कर रहा है, इस आधार पर यह समय समय पर बदल सकता है। अधिकतम लाभ पाने के लिए आपको इस दवा को नियमित रूप से लेना चाहिए, भले ही आप ठीक महसूस करें। यह भविष्य के नुकसान को रोक रहा है। अगर आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपका सीने में दर्द वापस आ सकता है। आप धूम्रपान छोड़ना, शराब का सेवन कम करना, अच्छी तरह खाना खाना, नियमित रूप से व्यायाम करना और तनाव प्रबंधन करने जैसे कुछ लाइफस्टाइल में बदलाव लाकर अपने दिल के स्वास्थ्य में सुधार कर सकते हैं। इस दवा के कुछ सामान्य साइड इफ़ेक्ट में मिचली आना, उल्टी, सिर दर्द, चक्कर आना, कब्ज और कमजोरी शामिल हैं। अगर आप इनसे परेशान हैं या इनमें कोई सुधार नहीं हो रहा है तो अपने डॉक्टर को बताएं। ranozex Tablet ER कुछ लोगों के लिए उपयुक्त नहीं हो सकता है। अगर आप किसी भी तरह की लिवर या किडनी संबंधी समस्याओं से पीड़ित हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जिनका आप उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि इस दवा से कुछ दवाओं पर प्रभाव पड़ सकता है या यह दवा प्रभावित हो सकती है। आमतौर पर गर्भावस्था या स्तनपान कराने के दौरान इस दवा के इस्तेमाल का सुझाव नहीं दिया जाता है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विषय में तो आप comment में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवाइयों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।